आपका स्वागत है आपके अपने YouTube चैनल sarkari gurujee में। आप सभी कक्षा तीन विषय अंग्रेजी की अर्धवार्षिक मूल्यांकन परीक्षा 2023 दे चुके हैं, तो आइए प्रश्न पत्र के माध्यम से एक बार फिर अपना स्वमूल्यांकन करते हैं। अर्धवार्षिक मूल्यांकन 2023, कक्षा तीन, विषय अंग्रेजी, समय अवधि है दो घंटे, पूर्णांक पचास अंक। आइए निर्देश को पढ़ें। इस प्रश्न पत्र में कुल छह प्रश्न हैं एवं प्रत्येक प्रश्न का उत्तर देना अनिवार्य है। प्रत्येक प्रश्न के सामने उनके लिए निर्धारित अंक एवं निर्देश अंकित हैं। आइए अब प्रश्नों को देखें। Question number one, match the pictures of fruits with their name. फलों के चित्रों को उनके नाम से मिलाइए। यह प्रश्न कुल दस अंकों का है। पिक्चर्स का अर्थ है चित्र, फ्रूट्स का अर्थ है फल, नेम का अर्थ है नाम। तो आइए चित्रों को उनके नाम से मिलाते हैं। पहला चित्र आम का है, तो आम को हम मिलाएंगे मैंगो से। मैंगो का अर्थ होता है आम। दूसरा चित्र केला का है, केला को हम मिलाएंगे बनाना से। बनाना का अर्थ होता है केला। तीसरा चित्र पपीता का है, पपीता को हम मिलाएंगे पपाया से। पपाया का अर्थ होता है पपीता। चौथा चित्र है अमरूद का, अमरूद को हम मिलाएंगे गुआवा से। गुआवा का अर्थ होता है अमरूद। पांचवा चित्र है कटहल का, कटहल को हम मिलाएंगे जैकफ्रूट से। जैकफ्रूट का अर्थ होता है कटहल या पनस। आइए अगले प्रश्न को देखें। Question number two, circle in each row which is correct. प्रत्येक पंक्ति में जो सही है उस पर गोला लगाएं। यहाँ पे सर्कल का अर्थ है वृत्त या गोला, ईच का अर्थ है प्रत्येक, रॉ का अर्थ है पंक्ति, करेक्ट का अर्थ है सही। यह प्रश्न कुल दस अंकों का है। इसके अंतर्गत चार प्रश्न हैं। प्रत्येक सही उत्तर के लिए आपको ढाई अंक मिलेंगे। तो आइए क्वेश्चन नंबर टू का वन देखें। इसमें एनिमल शब्द सही है। A N I M A L, animal. Animal का अर्थ होता है जानवर। क्वेश्चन नंबर टू का टू, इसमें फोर्टीन शब्द सही है। F O U R T E E N, fourteen. Fourteen का अर्थ है चौदह। क्वेश्चन नंबर टू का थ्री, इसमें लिजर्ड शब्द सही है। L I Z A R D, lizard. Lizard का अर्थ है छिपकली। क्वेश्चन नंबर टू का फोर, इसमें एप्पल शब्द सही है। A P P L E, apple. Apple का अर्थ होता है सेब। आइए अगले प्रश्न को देखें। Question number three, add two more words that end with same sound. दिए गए शब्दों में दो और शब्द जोड़ें जो समान ध्वनि के साथ समाप्त होते हैं। यहाँ पे एड का अर्थ है जोड़ना, टू का अर्थ है दो, मोर का अर्थ है और या अधिक, वर्ड्स का अर्थ है शब्द, सेम का अर्थ है समान और साउंड का अर्थ है आवाज। यह प्रश्न कुल दस अंकों का है। इसके अंतर्गत चार प्रश्न हैं। प्रत्येक सही उत्तर के लिए आपको ढाई अंक मिलेंगे। तो आइए पहले शब्द को देखें।
एट। एट के जैसे ही समान ध्वनि के साथ समाप्त होने वाले दो शब्द हैं गेट, लेट। हम इसे इस तरह से पढ़ेंगे, एट, गेट, लेट। यहाँ पे एट का अर्थ है खाया, गेट का अर्थ है द्वार या फाटक, लेट का अर्थ है देर से या मृत। अगला शब्द है ग्रियू। ग्रियू के जैसे ही समान ध्वनि के साथ समाप्त होने वाले दो शब्द हैं न्यू, फ्यू। हम इसे इस तरह से पढ़ेंगे, ग्रियू, न्यू, फ्यू। यहाँ पे ग्रियू का अर्थ है बढ़ना, न्यू का अर्थ है नया, फ्यू का अर्थ है कुछ। अगला शब्द है सीड। सीड के जैसे ही समान ध्वनि के साथ समाप्त होने वाले दो शब्द हैं नीड, फीड। हम इसे इस तरह से पढ़ेंगे, सीड, नीड, फीड। यहाँ पे सीड का अर्थ है बीज, नीड का अर्थ है जरूरत, फीड का अर्थ है चारा या भोजन। अगला शब्द है ओल्ड। ओल्ड के जैसे ही समान ध्वनि के साथ समाप्त होने वाले दो शब्द हैं गोल्ड, टोल्ड। हम इसे इस तरह से पढ़ेंगे, ओल्ड, गोल्ड, टोल्ड। यहाँ पे ओल्ड का अर्थ है बूढ़ा, गोल्ड का अर्थ है सोना, टोल्ड का अर्थ है बोला था। आइए अगले प्रश्न को देखें। Question number four, rewrite each sentence. प्रत्येक वाक्य को पुनः लिखें। रीराइट का अर्थ है फिर से लिखना, ईच का अर्थ है प्रत्येक, सेंटेंस का अर्थ है वाक्य। यह प्रश्न कुल पांच अंकों का है। इसके अंतर्गत दो प्रश्न हैं। प्रत्येक सही उत्तर के लिए आपको ढाई अंक मिलेंगे। यहाँ पर दो वाक्य दिए गए हैं जिन्हें आपको फिर से लिख देना है। पहला वाक्य है, an old rabbit went into a jungle. बूढ़ा खरगोश वन में गया। ओल्ड का अर्थ है बूढ़ा, रैबिट का अर्थ है खरगोश, जंगल का अर्थ है वन। दूसरा वाक्य है, the rabbit went into the burrow. खरगोश बिल के अंदर गया। यहाँ पे वेंट का अर्थ है जाना, बरो का अर्थ है बिल। तो आपको इन दोनों वाक्यों को पुनः लिख देना है। तो आइए अगले प्रश्न को देखें। Question number five, put a और the before pen and shop in the following. निम्नलिखित में पेन और दुकान के आगे ए या द लगाएं। यहाँ पे पुट का अर्थ है लगाना, बिफोर का अर्थ है पहले, पेन का अर्थ है कलम, शॉप का अर्थ है दुकान और फॉलोइंग का अर्थ है निम्नलिखित। यह प्रश्न कुल पाँच अंकों का है। इसके अंतर्गत पांच रिक्त स्थानों को भरना है। प्रत्येक सही उत्तर के लिए आपको एक अंक मिलेगा। तो आइए रिक्त स्थानों को भरते हैं। I have a pen, मेरे पास एक कलम है। यहाँ पर पेन के आगे हमने ए लगाया है। द पेन इज ब्लैक, कलम काला है। यहाँ पे पेन के आगे में हमने द लगाया है। ब्लैक का अर्थ काला होता है। I bought a pen from the shop, मैंने दुकान से एक कलम खरीदी। यहाँ पे पेन के आगे में हमने ए लगाया है, जबकि शॉप के आगे में हमने द लगाया है। बाउट का अर्थ खरीदना होता है।
द शॉप वाज बिग, दुकान बड़ा था। यहाँ पे शॉप के आगे हमने द लगाया है, बिग का अर्थ बड़ा होता है। आइए अगले प्रश्न को देखें। Question number six, write five sentences about your pet animal. अपने पालतू जानवर के बारे में पांच वाक्य लिखिए। यहाँ पे फाइव का अर्थ है पांच, सेंटेंस का अर्थ है वाक्य, अबाउट का अर्थ है के बारे में, पेट का अर्थ है पालतू, एनिमल का अर्थ है जानवर। You may use the following hints, आप निम्नलिखित संकेतों का उपयोग कर सकते हैं। यहाँ पे यूज का अर्थ है उपयोग, फॉलोइंग का अर्थ है निम्नलिखित और हिंट का अर्थ है संकेत। यह प्रश्न कुल दस अंकों का है। तो आइए अपने पालतू जानवर के बारे में पांच वाक्य लिखते हैं। Cow is my pet animal, गाय मेरी पालतू जानवर है। काव का अर्थ गाय है। इट हैज़ टू आइज, उसकी दो आंखें हैं। आइज का अर्थ आंख होता है। It has two ears and four legs, उसके दो कान हैं और चार पैर हैं। यहाँ पे ईयर्स का अर्थ कान है, फोर का अर्थ चार है, लेग्स का अर्थ पैर है। It likes to eat grass and oil cakes, वह घास और सरसों की खल्ली खाना पसंद करती है। यहाँ पे लाइक का अर्थ पसंद है, ईट का अर्थ खाना है, ग्रास का अर्थ घास है और ऑयल केक्स का अर्थ सरसों की खल्ली है। I like it because she gives us milk and calf, मैं उसे पसंद करता हूँ क्योंकि वह मुझे दूध और बछड़ा देती है। यहाँ पे मिल्क का अर्थ दूध है, काफ का अर्थ बछड़ा है। इसी के साथ अंग्रेजी का यह प्रश्न पत्र हमने एक बार फिर से हल कर लिया। मिलते हैं अगले वीडियो में नए प्रश्न पत्र के साथ। तब तक के लिए स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।